तो मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ कौन कौन से खाद जो है आज हम इसमें यूज़ करेंगे और कैसे यूज़ करेंगे। दोस्तों, मैं मेरे फ्रूटिंग प्लांट के अंदर, नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, मेरे इस नींबू के ऊपर कितने नींबू लगे हुए हैं और देखिए कितने बड़े बड़े नींबू है और प्लांट देखिए कितना छोटा सा है। तो इस पर इतने नींबू कैसे आए? अगर मैं आपको कहूँ कि मैंने इसके अंदर ये चीज़ एक बार यूज़ की थी और इसके बाद इसमें नींबू आए हैं, तो आप में से बहुत ज़्यादा जो है ऐसे भी हैं जो कि इस बात को मान लेंगे कि शायद इसको यूज़ करने से हुआ है। लेकिन देखिए रियलिटी कुछ और होती है। आपने देखा होगा बहुत से वीडियो ऐसे हैं जिसमें इस तरह की कोई चीज़ दिखाई जाती है कि ये चीज़ यूज़ की है। मैं आज आपको बिल्कुल सिंपल और ऑर्गेनिक तरीका बताऊंगा जो रियलिटी में मैं इसमें यूज़ करता हूं। हालांकि आपने मेरे कुछ और वीडियो में भी देखा होगा कि मैं क्या यूज़ करता हूं, लेकिन लेमन के इस प्लांट में मैंने क्या यूज़ किया था वो आपको दिखाऊंगा और कैसे यूज़ किया था वो मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा इस प्लांट के अंदर। दूसरा, मेरा जो दूसरा नींबू है उस पर हमने किया था, उसका वीडियो मैंने डाला था जो हमारा कागज़ी नींबू है उसमें, उसका रिजल्ट भी आपको दिखाऊंगा कि उसमें कितना अच्छा रिजल्ट आया है जो चीज़ें मैंने यूज़ की है उससे। देखिए, केमिकल फर्टिलाइज़र हो या organic fertilizer हो, फर्टिलाइज़र दोनों तरह से काम करते हैं। जो ऑर्गेनिक है वो थोड़ा स्लो काम करेगा लेकिन अच्छे से काम करेगा, जो केमिकल फर्टिलाइज़र है वो थोड़ा जल्दी काम करते हैं। तो अगर आप ऑर्गेनिक लगाना चाहते हैं तो आज का वीडियो ज़रूर देखिएगा। हम प्योर ऑर्गेनिक जो खाद है वो मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ आपको क्या क्या करना चाहिए नींबू में अगर ज़्यादा फ्रूटिंग और बड़े बड़े फ्रूट आपको चाहिए तो। तो इसमें हमें क्या क्या डालना चाहिए उससे पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें और बता देता हूँ जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए। सबसे पहली जो बात है वो ये है कि आप नींबू की जो वैरायटी है वो अच्छी लें। अगर आप बीज से नींबू लगाएंगे तो उसमें जो है फ्रूटिंग होगी पाँच से छः साल बाद जब उसकी एज हो जाएगी। अगर आप नर्सरी से लाते हैं तो एक अच्छी वैरायटी का ग्राफ्टेड प्लांट ले आइए ताकि उसमें नींबू जल्दी लगे। आप चाहे उसे ज़मीन में लगाए या गमले में लगाए। गमले में लगाए तो खासकर खाद जो है, जो मैं आज आपको बताऊंगा, वो आपको तीन महीने में एक बार ज़रूर देना होगा, तभी उस पर जो है अच्छे से फ्रूटिंग होगी। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि आपका प्लांट जो है वो धूप के अंदर होना चाहिए। लेमन के प्लांट को धूप चाहिए तो ऐसी जगह पे प्लांट को लगाइए या गमले में तो ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पे उसको धूप मिलते है। तीसरी चीज़, पानी का आपको ध्यान रखना है, पानी उसको प्रॉपर देते रहे। ये नहीं कि आपका प्लांट बिल्कुल सूख गया है, खासकर गमले में अगर आपने प्लांट लगा रखा है तो ये ध्यान रखिए कि ऐसा ना हो कि प्लांट बिल्कुल सूख गया और आप उसको पानी नहीं दे रहे, या ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि पानी उसमें रुका ही रह जाए, आपका जो ड्रेनेज होल है वो बंद पड़ा है, आपको पता नहीं आप उसमें पानी डाले जा रहे हैं, तो उससे भी जो प्लांट है वो ख़राब हो सकता है। ये जो है मेन चीज़ें हैं। उसके बाद जो इंसेक्टिसाइड है उसका भी आप ध्यान रख सकते हैं, लेकिन इंसेक्ट्स जो लेमन में ज़्यादातर आता है वो ये है कि इसकी जो पत्तियाँ हैं वो खाता है। जैसे कि मेरे इस प्लांट में देखिए पत्तियाँ जो है वो खा गए इंसेक्ट, लेकिन मैं जो पत्तियाँ खाता है इस तरह के इंसेक्ट के लिए मैं कोई भी स्प्रे यूज़ नहीं करता। अगर आप करना चाहें तो नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं।
अब हम बात करते हैं कि प्लांट को हमें फर्टिलाइज़र जो है वो क्या देना चाहिए जिससे कि हमारे फ्रूट जो है वो अच्छे आए, बढ़े और उनका साइज़ अच्छा हो। तो मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ कौन कौन से खाद जो है आज हम इसमें यूज़ करेंगे और कैसे यूज़ करेंगे। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको क्या है फ्रूटिंग में जैसे कि मैंने बताया आपको हर तीन महीने में आप जो है एक बार इसमें जो है खाद ज़रूर दे। एक तो जब फ्लोवरिंग होती है उससे पहले आपको खाद देना है, दूसरा जब आपका फ्रूट छोटा छोटा चने से चने के दाने के बराबर जब बन जाए तब आपको इसमें खाद डालना है, तीसरा जब फ्रूट थोड़ा बड़ा हो जाए तब आपको डालना है। और देखिए प्लांट पे जब फ्रूटिंग होती है उस टाइम पे भी आपको ज़रूर डालना चाहिए। इस टाइम पे क्या प्लांट को न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, क्योंकि फ्रूट बनने के लिए जब फ्रूट फ्रूट तभी बनेंगे जब इसमें इसको न्यूट्रिशन जो है वो अच्छे से मिलेगा। अदरवाइज़ क्या होगा, कुछ फ्रूट जो है बड़े हो जाएंगे, कुछ छोटे रह जाएंगे, क्योंकि इनको जो न्यूट्रिशन जिनको मिल गया है वो बड़े हो गए और जिनको नहीं मिला है वो छोटे रह जाएंगे। तो इसको क्या है, फ्रूटिंग के टाइम पे न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है, तो हमें खाद ज़रूर देना चाहिए। तो ऐसे में हमें कैसे खाद देना चाहिए, देखिए मेरा ज़मीन में लगा हुआ एक प्लांट है, तो मैंने इसके साइडों में जो है इस तरह से जगह बना ली है। हालांकि ये थोड़ा सा जो है हमें ठीक करना होगा, क्योंकि जो प्लांट है इस इसके आपको एक से डेढ़ फीट की दूरी छोड़कर फिर खाद डालना है और इसको जो है थोड़ी सी मिट्टी लगा देनी है। तो देखिए हम इस तरह से खोद लेंगे इसको, एक खुरपी से आप खोद लें। और खाद कभी भी जो प्लांट की जो रूट है इसके पास नहीं देना आपको, इसकी एक फुट कम से कम जगह छोड़कर फिर देना है। गुड़ाई करते समय ये ध्यान रखिए कि ऐसा ना हो कि आप इसकी जो मेन जो रूट्स है बड़ी बड़ी वो सब काट दें। तो आपको इस तरह से गुड़ाई करनी है केयरफुली। अगर गमले में है तो भी आपको गमले के सिर्फ चारों तरफ गुड़ाई करके देना है। प्लांट का जो बेस है इसके पास जो है कोई भी खाद ऐड नहीं करनी है। थोड़ी थोड़ी मिट्टी जो है प्लांट का जो बेस है इसके यहाँ पे इस तरह से बना दे। ये देखिए जब हम पानी दे तो पानी यहाँ पे हमेशा टच ना रहे बेस के पास। पानी हो या खाद हो, ये हमें प्लांट को थोड़ा सा दूरी पे देना चाहिए। देखिए ऐसा करने से क्या होगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे प्लांट की अगर रूट है और यहीं पे हम खाद पानी देते रहेंगे तो एक तो रूट जलने का खतरा रहेगा, दूसरा प्लांट के रूट को अगर यहीं पे न्यूट्रिशन मिल जाएगा तो ये बढ़ेगी नहीं। अगर हम इसको यहाँ से छोड़कर यहाँ दूरी पे देंगे तो क्या रूट्स जो है यहाँ से यहाँ तक फैलेगी और जितना वो फैलेगी उतना ही प्लांट ऊपर ग्रोथ करेगा। थोड़ी दूरी पर जो है आपको खाद और जो वाटरिंग है वो इस तरह से करनी चाहिए। दोस्तों देखिए इस तरह से गुड़ाई कर लेनी है, प्रॉपर करनी है आपको चारों तरफ। मैं अभी फ़िलहाल आपको एक तरफ अच्छे से करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि किस तरह से करनी है। यहाँ पे एक रूट बॉल टाइप में आपको चारों तरफ बना देना है प्लांट के और उसमें हमें खाद नहीं देना है एक फुट तक कम से कम। उसके बाद की जो ये जगह है इसको इस तरह से गुड़ाई करके पोरस कर लें मिट्टी को। ये देखिए बिल्कुल पोरस मिट्टी हो जाएगी, तब इसमें खाद हमें डालना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन सा खाद हमें इसमें यूज़ करना चाहिए। दोस्तों मैं मेरे फ्रूटिंग प्लांट के अंदर कोई और खाद ऐड नहीं करता है। जो कॉमन जो खाद है मैं ये यूज़ करके देखता हूँ और इस खाद के जो कॉम्बिनेशन है, इससे मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है हर फ्रूट में। सिर्फ इसमें नहीं, अमरूद हो, चीकू हो, आपने चीकू का भी रिजल्ट देखा होगा इस बार हमारे चीकू कितने बढ़िया और कितने बड़े बड़े साइज़ के चीकू आए थे। तो हर फ्रूट के लिए बहुत अच्छा है। चकोतरा का जो रिजल्ट है बहुत बेस्ट है। चकोतरा भी सिट्रस फैमिली से है, उसका भी मैं आपको दिखाऊंगा, उसकी अपडेट भी आपको इसी वीडियो में दिखा दूंगा कितने बड़े बड़े चकोतरा हो गए हैं। तो इसमें देखिए, जो सबसे पहले आपको जो ये दिख रहा है यहाँ पे, ये जो है हमारा, आप गोबरी खाद हो आपके पास या वर्मी कंपोस्ट हो, जो भी आपके पास गोबर से बना हुआ खाद है वो आप यूज़ कर लें। एक पार्ट मैंने इसका ले लिया है और ये जो है ये नीम खली है। दोस्तों नीम खली के अंदर क्या है मैं आपको बता दूं। देखिए इसके अंदर जो है नीम की जो पत्तियां हैं उसका चूरा, नीम की जो छाल है उसका चूरा और नीम का जो ऑयल निकालने के बाद जो हिस्सा बचता है जिसको खल बोलते हैं वो इसमें मिक्स है। तो ये सब इसके अंदर मिक्स है। ये जो है प्लांट के अंदर इंसेक्ट वगैरह, कीड़े वगैरह है उसको ख़त्म करेगी, साथ ही प्लांट को फर्टिलाइज भी करती है। तो नीम खली का रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। नीम खली का एक पार्ट, एक पार्ट जो है हमारी कंपोस्ट है और एक पार्ट जो है ये हमारा है बोन मिल। और ये बोन मिल क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। इस बोन मिल में देखिए छोटे छोटे हड्डियों के टुकड़े हैं, साथ में इसके अंदर क्या है जो मुर्गी होती है, मुर्गी फार्म में आपने देखा होगा मुर्गियाँ जो बीट करती है जिसको चिकन पूप बोलते हैं, वो है ये। तो ये इन तीनों को मिक्स करना है और ये हमें यूज़ करना है और कुछ भी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आप कोई केमिकल यूज़ नहीं करना चाहते तो उसको करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये आपको तीन महीने में एक बार प्लांट में ज़रूर डालना चाहिए। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर ले। मैं जितने भी मेरे प्लांट हैं उन सभी में यही देता हूँ और बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। एक चीज़ आपको और इसमें ऐड करनी है वो है फंजीसाइड। अगर आपके पास फंजीसाइड है तो थोड़ी सी फंजीसाइड भी इसमें ऐड कर लें ताकि फंगस वगैरह की प्रॉब्लम जो है वो ना आए। आपका जो खाद है कंप्लीट हो जाएगा, आपको सिर्फ यही डालना है और इससे जो है रिज़ल्ट बहुत ही बेहतरीन मिलेगा आपको। तो ये खाद का जो मिक्सचर है ये आप किसी भी प्लांट में दे सकते हैं, किसी भी प्लांट में बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। ये जो हमने गुड़ाई की थी इसके किनारों पर इस तरह से आपको ये खाद डालनी है, इस तरह से, ये देखिए इस तरह से खाद इसमें भर देनी है। इस तरह से खाद डालने के बाद खुरपी से आपको हल्का हल्का इसको इस तरह से इसके अंदर मिक्स कर दें, हल्का हल्का, तो ये खाद जो है इसमें मिक्स हो जाएगी। और ये आपको हर तीन महीने में एक बार करना है। तो दोस्तों ये खाद है जो आप डालेंगे तो आपकी जो फ्रूटिंग है वो इस तरह से होगी। मैं आपको दिखाता हूँ इस फ्रूट का साइज़। दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्लांट में कितनी अच्छे से फ्रूटिंग हो रही है और कितने बड़े बड़े फ्रूट आ रहे हैं। पूरा प्लांट जो है भरा हुआ है फ्रूट से, ये देखिए।
अब मैं आपको एक दूसरा प्लांट दिखाता हूँ, सेम इसी वैरायटी का, इसी वैरायटी का एक दूसरा प्लांट दिखाता हूँ। तो देखिए इसके पास में ही है, यहाँ पे देखिए ये आपको छोटा सा प्लांट दिख रहा है यहाँ पे। इसमें देखिए जैसे कि आपको दिख रहा होगा इसमें मैंने कोई जगह नहीं बना रखी, कोई खाद नहीं दे रखा। इस प्लांट की ग्रोथ एक तो कम हुई है, दूसरा ये देखिए इसमें पूरे प्लांट पर सिर्फ एक ही फ्रूट आया है और इसमें जो साइज है इसका देखिए कितना छोटा सा है, ये देखिए। और प्लांट की जो ग्रोथ है वो भी ज़्यादा नहीं हुई, क्योंकि हमने इस पर जो है कोई यहाँ से ना घास निकाली है इसकी और ना यहाँ पे कोई खाद पानी दिया है। ये मैंने इसलिए किया है, मैं इसमें भी दे सकता था ताकि हमें जो रिज़ल्ट है उसका पता चले कि जो हमारी खाद जो हमने तैयार की है इसका रिज़ल्ट में कुछ डिफरेंस आ भी रहा है या नहीं आ रहा। तो आप खुद देख सकते हैं। जब ये प्लांट देखिए पूरा फ्रूट से भरा हुआ है। अगर हम वैरायटी की बात करें तो देखिए देसी जो कागज़ी नींबू है वो और आपको दिखाता हूँ, जिसमें हमने खाद जो है यूज़ किया था। इसी तरह से जिस तरह से इस प्लांट में जो हमने यूज़ किया है इसी तरह से गमला हो या ज़मीन हो, इस तरह से आपको जो है इसके साइडों में खाद डालनी है। चलिए अब कागज़ी नींबू और दिखाता हूँ आपको। दोस्तों देखिए ये जो प्लांट है हमारा कागज़ी नींबू, आपको याद होगा हमने इसमें खाद दिया था। अभी इसमें काफ़ी घास जो है यहाँ पे उगाई है और घास के नीचे अगर आप देखेंगे तो इसमें भी इसी तरह से हमने गुड़ाई करके जो है खाद ऐड करी थी। और इसमें रिज़ल्ट अगर आप देखेंगे तो देखिए नींबू देखिए इसमें कितने ज़्यादा लगे हुए हैं। देखिए इसकी फ्रूटिंग देखिए कितनी मस्त है, पूरा जो है गुच्छों से भरा हुआ प्लांट है ये पूरा का पूरा। ये देखिए पूरे प्लांट में देखिए कितने फ्रूटिंग हो रही है, ये देखिए। और ये जो है अभी क्या स्टार्ट हुई है, अभी तो इनका साइज जो है वो बढ़ेगा। फर्टिलाइज़र देने से ये फ़र्क पड़ा है कि एक तो इसमें जो फ्रूटिंग है वो ज़्यादा आई है, दूसरा इन फ्रूट का साइज़ जब स्टार्टिंग में हमने देखा था तो छोटा था, अब जो है इनका साइज़ जो है खाद देने से काफ़ी बढ़ जाता है। ये देखिए, और इनके जो छिलके हैं वो बिल्कुल कागज़ जैसे हैं, इसलिए इनको जो है कागज़ी नींबू बोलते हैं। और दोस्तों आपको चकोतरा और दिखा देता हूँ। चकोतरा का रिजल्ट देखिए आप, इसमें भी हमने जो खाद है वो दी थी और उससे रिजल्ट देखिए। जबकि हमारे जो मंदिर वाले एरिया है उसमें भी चकोतरा लगा है, लेकिन उसका साइज़ इतना बड़ा नहीं है जितना इसका है। इसका साइज़ देखिए मेरे हाथ के हिसाब से, देखिए हाथ में नहीं आ रहा इतना बड़ा साइज़ है इसका। और इस तरह से ये चार पीस लगे यहाँ पे, एक दो तीन चार। तो दोस्तों आप भी अगर ऐसी फ्रूटिंग चाहते हैं तो इस तरह से organic fertilizer जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। ये खाद अगर आप तीन महीने में एक बार अपने प्लांट को देंगे तो उसका रिजल्ट आप खुद देखेंगे और आप मुझे कमेंट करके कहेंगे कि आपने जो बताया था वो बिल्कुल ठीक था, क्योंकि इसका रिजल्ट जो है हम देख चुके हैं। एक प्लांट पे नहीं, काफ़ी जितने फ्रूटिंग प्लांट है मेरे सभी पे हमने रिजल्ट ट्राई किया है, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट है। दोस्तों आप अपने नींबू में कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आए होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।